आज जो मेरे बीजेपी के मित्र हैं। आज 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 आपको ड़्ने की जरूध नहीं। मेन जो भाषन है वो अदानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ। तो आप रिलाज्स कर सकते हैं। आप शांत रह सकते हैं। आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाहरा हूं, मैं दिल से बोलना चाहरा हूं एक दो गॉले जरूर मारूँगा, मगर इतना नहीं मारूँगा पिछली बार जब मैं बोला, तो शाहिद मैंने आपको थुڑा कश्ट भी पहुंचा है क्योंकि मैंने इतनी जोरों से अधानी जी पे फोकस किया कि जो आपके सीनियर नेता है शायद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो जो उनको कश्ट हुआ रहा हुआ हुआ है अधानी पे आभी एक काश्ट हुआ ए आभी मिका। लॉक्त काश्ट हुआ हुआ है तो तो वो जो कश्ट हुआ उसका उसका असर शायद आप पे भी दोड़ा हुआ तो इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ मगर मैंने सिर्फ सचाही रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजेपी के मित्र हैं आज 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 है को डणने की जरूरत नहीं है तरह माइज की आज जो तो आज आज कोई गबराने की जरुरत नहीं है आज मैं अपना भाषन में जो भाषन है वो अधानी जी पर नहीं बोलने जा रहा है तो आप रिलाज्स कर सकते हैं आप शांत रह सकते हैं क्योंकि मेरा भाषन आज दूसरी डारेक्शन में जा रहा है रूमी ने कहा था रूमी ने कहा था जो शब रूमी ने कहा था जो शब दिल से आते हैं वो शब दिल में जाते हैं तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूं मैं दिल से बोलना चाह रहा हूं और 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 मैं और मैं आज मैं आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूंगा मतलब एक दो एक दो गोले जरूर मारूंगा मगर इतना नहीं मारूंगा तो आप रिलाक्स कर सकते हैं झालिज बोले इतना चाह रहा हूं